Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूनिट equipment and linen. ये हम डिस्कस कर रहे हैं foundation of nursing first volume BSc nursing first semester. हम डिस्कस करेंगे अकॉर्डिंग टू द सिलेबस। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ थ्री पॉइंट मेंशन है यूनिट equipment और linen में। सबसे पहले आपको आना चाहिए introduction, types of disposable and reusable linen, rubber goods, glassware, metal, plastic furnitures, introduction, indent, maintenance and inventory. So without wasting our time, let us start our topic. कि यूनिट सिंपल है एज it is, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको कुछ ही बातों का ध्यान देना है। इस यूनिट को हम डिस्कस करेंगे थ्रू आवर नोट्स। अगर मैं स्टार्टिंग बताऊँ equipment और linen की, तो ये मशीनरी होते हैं, मतलब कि आप जैसे हॉस्पिटल जाते हो तो ये बेसिक्स टूल्स हैं, ये हॉस्पिटल सर्विसेज के लिए इनिशियल हैं। अगर मैं बात करूँ types of material used in hospital, तो फोर टाइप्स के होते हैं: drug and medicine, supplies, equipment and instrument and facilities. अगर मैं बात करूँ ड्रग और मेडिसिन, तो हम लोग किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं? ट्रीटमेंट करने के लिए, किसका? डिसीज़ का। सप्लाईज में जैसे कि कॉटन गॉज, सिरिंज और ट्रीटमेंट के लिए, डायग्नोस्टिक पर्पज़ के लिए। इक्विपमेंट्स की अगर मैं बात करूँ जैसे कि एक्सरे मशीन, इंस्ट्रूमेंट जैसे फीटोस्कोप आपका एक इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा, आपका फर्नीचर्स, ये क्या आ जाएगा आपके इंस्ट्रूमेंट। फैसिलिटीज़ की अगर मैं बात करूँ जैसे कि non movable materials, lift, telephones, तो ये चार मटेरियल्स हैं जो आपके हॉस्पिटल में रहते हैं। लेकिन आज के वीडियो में जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो हमारा थर्ड टाइप equipment और इंस्ट्रूमेंट में आएगा, उसमें भी हम लोग इक्विपमेंट्स और linen पे ही फोकस करेंगे। नेक्स्ट, equipment और टाइप्स। Equipment क्या है? It refers to various devices, tool, instrument that to are used in hospital and health care work. कितनी सिंपल सी डेफिनेशन है। एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट है कि ऐसे टूल्स जो आपके हॉस्पिटल या फिर हेल्थ केयर वर्कर्स में यूज़ होते हैं। अगर मैं इनके टाइप्स की बात करूँ तो टोटल सिक्स टाइप्स के हैं। सबसे पहले self care equipment, electronic, diagnostic, surgical, acute care, storage and transport. आपको नाम से क्लियर होगा। सेल्फ केयर में अगर मैं बात करूँ, जो पेशेंट की डेली लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट या फिर equipment यूज़ करते हैं उनको हम कहते हैं सेल्फ केयर equipment. इलेक्ट्रॉनिक मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी के से चलते हैं, जैसे कि ECG machine, ECG monitor. Diagnostic में आप टेस्ट पर्पज़ के लिए, जैसे कि आप लैब टेस्ट के कितने डायग्नोसिस कराते हो, और चाहे वो सीबीसी हो, चाहे हीमोग्लोबिन हो, चाहे इलेक्ट्रोलाइट्स का हो। सर्जिकल की अगर मैं बात करूँ, जो ओटी टूल्स होते हैं, ओटी में भी बहुत सारे आपके इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं। एक्यूट केयर में आपके ड्रेसिंग्स मटेरियल आ जाएंगे, जैसे कि आपके draping. Storage and transport equipments होते हैं, जो कुछ आप स्टोर करके रखते हो, कुछ आप ट्रांसपोर्ट भी कर देते हो। अगर मैं बात करूँ मशीनरी एंड इक्विपमेंट्स की, तो वो दो टाइप्स के होते हैं, डिस-, डिस्पोजेबल एंड रीयूजेबल। डिस्पोज का मतलब होता है आपने एक बार यूज़ कर उसको डिस्कार्ड कर दिया, डस्टबिन कर दिया।
उसके बाद में आप दूसरा कोई भी काम करोगे, दूसरा कोई भी पेशेंट होगा, दूसरा कोई भी प्रोसेस होगा, तो फिर आप नए न्यू आइटम का यूज़ करोगे, न्यू मटेरियल का यूज़ करोगे। वो ऐसे डिस्पोजेबल का मतलब ये होता है एक ऐसा आइटम जिसको सिर्फ एक बार यूज़ करा जाता है, फिर वो आ, टूल को आप क्या कर दोगे, डिस्कार्ड कर दोगे। रीयूजेबल का मतलब होता है उसको हम लोग बहुत बार यूज़ करते हैं, बहुत टाइम तक यूज़ करते हैं। बस फ़र्क इतना है, एक बार यूज़ करने के बाद में उसको क्लीन करेंगे, स्टराइल करेंगे, फिर यूज़ करेंगे। जैसे कि अगर मैं बात करूँ डिस्पोजेबल की, हम लोग डिस्पोज क्या कर देते हैं, डिस्कार्ड क्या कर देते हैं, कुछ ग्लव्स हम लोग डिस्कार्ड कर देते हैं, सिरिंज डिस्कार्ड कर देते हैं, निडल डिस्कार्ड कर देते हैं। और रीयूज़ में क्या रीयूज़ कर लेते हैं, जैसे कि बीपी कफ। अब आप हर पेशेंट के लिए नया कफ तो नहीं लाते, राइट। अब लंग टंक डिप्रेशन या फिर आप कह सकते हो फीटोस्कोप, चीटल फॉर्सेप, तो ये, और या फिर आर्टरी फॉर्सेप, तो ये जितने भी फॉर्सेप्स होते हैं, जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं, इतने कॉस्टली होते हैं, हर पेशेंट के लिए अलग अलग आप सेपरेटली नहीं ला सकते। तो क्या करते हो, उसी को हम लोग एक बार यूज़ करते हैं, फिर स्ट्राइल करके फिर यूज़ कर लेते हैं, मतलब कि दूसरे पेशेंट के लिए वो क्लीन होते हैं। कुछ ऐसी चीज़ होती है जिनको तुरंत डिस्कार्ड करना पड़ता है, जैसे कि ड्रेपिंग। अगर आप ड्रेपिंग को जानते हो तो आपको पता होगा कि वो उसको सिर्फ एक ही टाइम के लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Lilen के बारे में। Lilen आपकी थ्री टाइप्स की होती है। सबसे पहले क्लीन, कंटामिनेटेड और नेक्स्ट आपकी सॉइल। अगर मैं बात करूँ क्लीन, तो वो बिल्कुल स्ट्राइल होकर एकदम ऑटोक्लेव होकर जो आती है वो क्लीन Lilen रहती है आपकी, एकदम फ्रेश। कंटामिनेटेड का मतलब होता है एक ऐसी Lilen जो पेशेंट के यूज़ में है, वो कैसी होगी, कंटामिनेटेड। अब फिर है सॉइल, जिसमें आपका क्या हो गया, बॉडी फ्लूइड एक्सपोजर हो गया। एक ऐसी Lilen जो अगर आपकी कबर्ड में रखी है क्लीन, तो वो क्या रहेगी, क्लीन Lilen. कंटामिनेटेड जो पेशेंट के बेड पे या फिर पेशेंट उसे टच कर चुका है। सॉइल उसमें कोई भी ब्लड या यूरिन या वॉमिट कुछ भी स्टूल लग गया तो वो क्या हो जाएगी, सॉइल Lilen हो जाएगी। जो आपकी Lilen होती है मैनी पर्पस में यूज़ होते हैं, बेड में आर्टिकल को कवर अप करने के लिए होते हैं, बहुत सारे में होते हैं। जनरली किससे बने होते हैं, फैब्रिक से और बने होते हैं। और क्या होता है, इसमें क्लोथ की पूरी एक शीट होती है। Lilen के लिए आपका इंपॉर्टेंट है कि उसके टाइप्स क्या हैं। नेक्स्ट क्या है, केयर ऑफ Lilen. अगर मैं बात करूँ, हर एक हॉस्पिटल की अलग अलग पॉलिसी होती है। जैसे कि गवर्नमेंट में क्या होता है, हर पेशेंट को चेंज करानी है linen next day, first day, और प्राइवेट में क्या उसको मॉर्निंग शिफ्ट में, इवनिंग शिफ्ट में, तो वो डिपेंड करता है कि हॉस्पिटल की पॉलिसी कैसे है, तो उस हिसाब से केयर करते हैं Lilen की। नेक्स्ट के स्टॉक में, अगर आपके पास स्टॉक अच्छा तो तभी तो आप हर पेशेंट की चेंज करा सकते हैं, नहीं तो नहीं। फिर कबर्ड में लॉक करके रखना चाहिए, मैकिनटोश के ऊपर रखना, ओवर यूज़ करना चाहिए। मतलब कि जैसे कि अगर आपने Lilen करा उसके ऊपर से मैकिनटोश का यूज़ करें। मैकिनटोश क्या होता है, एक प्लास्टिक की पन, आप प्लास्टिक से समझ सकते हैं, एक प्लास्टिक की लेयर होती है, आपको बेडशीट के Lilen के ऊपर उसको बिछाना चाहिए, जिससे क्या होता है कोई भी आपका बॉडी फ्लूइड एक्सपोजर हुआ तो आपकी Lilen नहीं वेस्ट ख़राब होगी, आपके मैकिनटोश डर्टी होगा। नेक्स्ट उसको लॉन्ड्री में डालना है। और हमेशा याद रखें जो भी पेशेंट की आप Lilen हटाते हैं ना तो उसको कभी भी फ्लोर पे मत डाला करिए। लॉन्ड्री बॉक्स होता है ना हर एक वार्ड में, हर एक हॉस्पिटल के, तो आपको उसमें डालना है। नेक्स्ट क्या है, रिमूवल ऑफ स्टेन। तो आपको पता है जब आप लिनन को रिमूव करो तो उसमें स्टेन बहुत सारे लगते हैं, तो उन स्टेन को आप कैसे रिमूव कर सकते हैं। अब स्टेन तो हर तरीके के हो सकते हैं, जैसे कि मेडिसिन के हो सकते हैं, तो आप स्प्रिट लगा के कर सकते हो। रस्ट भी लग जाता है कभी कभी, तो सॉल्ट लेमन का, पेंट अल्कोहल, आयोडीन का, तो फिर डिप करना आपको वाटर में। उसके बाद में ब्लड स्टेन तो सबसे कॉमन है। अगर ब्लड स्टेन फ्रेश है, अभी आप ब्लड सैम्पलिंग के लिए ब्लड निकल गया और आपने उसको हटा दिया, तो आपको तुरंत कोल्ड वाटर में सोक कर देना है, फ्रेश से क्लीन हो जाए। अगर वो ओल्ड हो गया, मतलब बहुत ही वन वीक और फोर फाइव डेज हो गए जिसमें लिनन में ब्लड लगा हुआ है और आपने नहीं चेंज करा, तब आप क्या करो, उसको सोक करो हाइड्रोजन परऑक्साइड, उसका फॉर्मूला है एच टू ओ टू। इससे क्या हो जाएगा, आपके स्टेन्स जो होते हैं वो रिमूव हो जाएंगे, हट जाएंगे और आपकी जो लिनन है वो क्लीन हो जाएगी। फिर आप उसको ऑटोक्लेव करके ड्राई करके स्टोर कर सकते हैं। तो ये हमारे केयर ऑफ लिनन कहते हैं बेसिक। अब हम इसके केयर ऑफ लिनन को ही डिस्कस करेंगे, डिसइंफेक्टेंट में क्या क्या यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ डिसइंफेक्टेंट की, तो सोडियम हाइपोक्लोराइड का सॉल्यूशन यूज़ करेंगे 0.5% कितना टाइम के लिए, 5 मिनट के लिए। और स्टरलाइजेशन के लिए क्या है आप यूज़ करेंगे, ग्लूटारएल्डिहाइड 2% टेन आवर के लिए। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है और एज it is आप लर्न कर लीजिएगा, क्योंकि Foundation of Nursing का आपका वाइवा भी होगा, तो यही पॉइंट आपके लिए कॉमन है और याद रहने चाहिए कि डिसइंफेक्टेंट अगर लिनन करोगे तो सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन 5 मिनट 0.5 सॉल्यूशन, स्टरलाइजेशन अगर करोगे तो आपको ग्लूटारएल्डिहाइड का यूज़ करना है 2% और कितने टाइम के लिए, 10 आवर्स के लिए। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे केयर ऑफ रबर गुड्स। तो रबर गुड्स के आपके क्या क्या बने होते हैं, Macintosh, gloves, rubber tubing, A M B U bag, hot water bottle. अब रबर ट्यूबिंग, अब जितने भी आपके बी टी सेट्स होते हैं, ये जितने भी आपके कैथेटर सेट्स होते हैं, वीको सेट्स होते हैं, तो आपने उसमें खुद देखा होगा वो किससे होते हैं, रबर से बने होते हैं। डिसइंफेक्शन के तौर पे आप क्या यूज़ कर सकते हो, लाइजॉल और डेटॉल का रेशियो, रेशियो कितना है, वन रेशियो फोर्टी। क्लीजिंग के लिए आप क्या, रबर की ट्यूब है तो आप उनको कैसे क्लीन करोगे, अप टू डाउन क्लीन करोगे, या फिर आप कह सकते हो क्लीनर टू डर्टर क्लीन करोगे। नेक्स्ट क्या आप यूज़ कर सकते हो स्वैब का, जिससे आप ऑर्गेनिक मैटर को रिमूव कर सकते हो। स्वैब आपको पता है, आपने अगर हॉस्पिटल में ड्रेसिंग करवाई होगी तो आपको गॉज पीस, स्वैब पीस सब क्लियर होंगे। फिर अप्लाई होता है सोप वाटर, जिससे आप क्लीन करोगे, फिर वॉश करोगे। वॉश करने के बाद भी आप स्टरलाइज करोगे। और ये प्लास्टिक मटेरियल है रबड़ का, तो आप सॉरी ये रबड़ मटेरियल है तो आप इसको ज़्यादा देर तक बॉयल नहीं करोगे। बॉयल कितनी देर करोगे ट्यूब को, सिर्फ 5 मिनट। सिर्फ 5 मिनट के लिए हम लोग रबर गुड्स को क्या करते हैं, बॉईल करते हैं। उसके बाद में आप ड्राई करोगे। ड्राई करके जब आपका बिल्कुल हो जाएगा तब आप ट्यूब को कॉयल करोगे। कॉयल का मतलब होता है as a round round coil करने के बाद उसको क्या करोगे, स्टोर करोगे। जो आपका A M B you bag होता है उसको क्लीन करते हैं हम लोग क्लोथ से, डिसइंफेक्ट करते हैं मिथाइलेटेड स्प्रिट स्वैब से। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो वाइवा में पूछा था प्रीवियस ईयर, इसीलिए मैंने उसको लिख दिया, इसको आप देख सकते हैं किस टाइप से पूछ लेते हैं। नेक्स्ट क्या, ऑटोक्लेव का टेम्परेचर, तो 120 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है, कितने देर के लिए, 15 मिनट के लिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट थे जो मैंने लिख दिए हैं आपके लिए, इसको आप लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे केयर ऑफ ग्लासवेयर। ग्लासवेयर में कैसे आ जाएंगे, जैसे कि test tube, funnel, slides and thermometer. अगर मैं बात करूँ ग्लासवेयर में आपको डिसइंफेक्टेंट लाइजोल डेटॉल का रेशियो कितना रखना है, वन रेशियो ट्वेंटी, कितने टाइम के लिए, 5 मिनट के लिए। रेशियो याद रखिएगा कि किसका कितना रेशियो है। और ग्लासवेयर चीज़ों को आप प्लास्टिक ब्रश से साफ़ कर सकते हैं, ब्रश में जैसे कि आप क्लीन कर सकते हो, राइट, और सोपी सॉल्यूशन का यूज़ कर सकते हो। अगर सॉइल है बहुत ही ज़्यादा कंटामिनेटेड हो तो आप उसको एट लास्ट डिस्कार्ड कर देना। नेक्स्ट क्या है, आप जब क्लीन कर सकते हो, फिर डिसइंफेक्टेंट के लिए आप पाँच परसेंट, फाइव परसेंट क्लोरीन लेंगे, कितने टाइम के लिए, 5 मिनट के लिए। अब हम डिस्कस करते हैं care of plastic item. Plastic item में जैसे कि बेड पैन होते हैं, बेसिन्स होती हैं, ऑक्सीजन हुड होता है, बोल होता है। तो ये पीवीसी मतलब प्लास्टिक से बना होता है, पॉलीविंसल क्लोराइड, पीवीसी का फुल फॉर्म है पॉलीविंसल क्लोराइड। तो ये हीट सेंसिटिव होता है, आपको पता है प्लास्टिक वैसे ही, जहाँ हीट आएगी वैसे उसका अपना शेप चेंज कर लेगी, अपनी प्रॉपर्टीज चेंज कर लेगी, इसीलिए हम लोग इनको हीट के थ्रू, हीट के एक्सपोजर में नहीं रखते हैं प्लास्टिक्स को। नेक्स्ट क्या है, इसको क्लीन कैसे करेंगे हम लोग, कोल्ड वाटर से क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे और वार्म, वार्म वाटर को यूज़ कर सकते हैं सोप के साथ में। इसका जो रेशियो है लाइजॉल का कितना दे रखा है, one ratio forty for one hour, इसका टाइम ज़्यादा है। नेक्स्ट है केयर ऑफ फर्नीचर्स। अगर मैं बात करूँ जो फर्नीचर्स होते हैं वो मूवेबल आर्टिकल्स में होते हैं, एक पोर्टेबल ऑब्जेक्ट्स में होते हैं। जैसे कि आपको पता है फर्नीचर्स टू टाइप्स के होते हैं, वुडन एंड मेटल। वुडन में आपके आ जाएंगे टेबल, कबर्ड, मेटल में आ जाएंगे बेड, चेयर, ट्रॉली। इसके लिए आपको क्या करना है, इन सबको डस्ट फ्री रखना है। सबसे ज़्यादा इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं जिसकी वजह से कंटामिनेट रहता है हमारा हॉस्पिटल। तो कैसे को क्लीन कैसे करना है, आपको डस्ट फ्री रखना है, सॉफ्ट क्लोथ से क्लीन करना है, डेली क्लीन करना है, सैवलॉन का यूज़ कर सकते हो, सोप विद वाटर का यूज़ कर सकते हैं। अगर वो कोई ओल्ड और डैमेज हो तो आप उसको क्या करोगे, रिमूव करोगे। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जैसे कि आपके सिलेबस में मेंशन थे। सबसे पहले हम लोगों ने डिस्पोजेबल रीयूजेबल समझा, इंट्रोडक्शन करा। फिर हम लोगों ने केयर देखी लिनन की, rubber goods and glassware, metal, plastic, furniture की। अब हम डिस्कस करेंगे introduction to indent, maintenance and inventory. अगर मैं बात करूँ इंडेंट और इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है, तो ये जो अपर पॉइंट्स आप देख रही है सारे पॉइंट्स आपके इंडेंट से रिलेटेड और जितने भी पॉइंट्स आपके इन्वेंट्री से रिलेटेड वो मैंने स्पेशली अलग से लिख दिए। मेंटेनेंस का मतलब ही होता है जो आपने इंडेंट में सामान लिया उसको आपको मेंटेन करके रखना होता है, बस। मेंटेनेंस क्लियर हो गया। अब हम डिस्कस करते हैं इंडेंट को। अगर मैं बात करूँ इंडेंट की, जो ऐसे आइटम्स जो आपको वार्ड के लिए यूजफुल होते हैं, पहले पॉइंट इंडेंट में ऐसे आइटम्स जो वार्ड के लिए क्या है, यूजफुल है, यूजफुल के साथ क्या आपको अवेलेबल रखने होते हैं। फिर उनको क्या करना होगा, आपको लिस्ट डाउन करना होगा।
लिस्ट करने का मतलब होता है कि एक तरफ आप लिखोगे जो आपके यूज मतलब अवेलेबल मटेरियल क्या क्या आपके पास है और क्या क्या आपके पास अवेलेबल नहीं है। जब आप सेपरेटली इसके लिस्ट करोगे तो ये लिस्ट आप किसको भेजोगे, सेंड करोगे किसको, स्टोर्स को। स्टोर्स में भेजने के बाद अब ये डिपेंड करता है हॉस्पिटल के वार्ड पे, daily, weekly, monthly. For example अगर मैं अपने हॉस्पिटल की बात करूँ तो हमारे वहाँ जैसे वीकली रहता है इंडेंट, तो उसके बाद ये सारे डिपार्टमेंट को मेंटेन करना होता है, इसका रिकॉर्ड रहता है रजिस्टर पे। फॉर एग्जांपल एक रजिस्टर स्पेशली अलग से बनाया जाता है जिस पे इंडेंट बनाया जाता है। इंडेंट में यही होता है, फॉर एग्जांपल एक बार हम लोग देखते हैं जैसे कि एक ऑर्थो वार्ड है, ऑर्थो वार्ड में वीकली रजिस्टर आता है, वो मंडे को रजिस्टर आया। अब मंडे को रजिस्टर आने के बाद में जो आइटम, जो अभी आइटम्स आपको चाहिए थे अवेलेबल पे, नॉन अवेलेबल पे, आपने जो लिस्ट थी उनको भेज दिया और उन डिपार्टमेंट की सारी चीज़ों को आपने मेंटेन करके रखा। इससे क्या कोई भी आर्टिकल आपका मिस नहीं होगा, आपको हर एक चीज़ ज़रूरत से पहले मिलेगी, पेशेंट को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको भी नहीं होगी, हेल्थ केयर वर्कर्स को नहीं होगा, प्लस आपका हॉस्पिटल की सर्विस भी अच्छी होगी। साथ ही साथ आप हर एक चीज़ को एक रिकॉर्ड फॉर्म में रखोगे ना, रिकॉर्ड करके रखोगे रजिस्टर में, तो इंडेंट से आप ये सारी चीज़ें करते हो। नेक्स्ट क्या, मेंटेनेंस का, ये जो पॉइंट आपने लिखे हैं ना, इन्हीं को मेंटेन करने का मतलब होता है मेंटेनेंस। नेक्स्ट क्या है पॉइंट आपका, इन्वेंट्री। इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है, अब इंडेंट आपसे क्या सप्लाई ले मांग रहा था कि मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल ऑर्थो वार्ड में सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत होता है, व्हील चेयर का, स्ट्रेचर का, तो इनका कहना है कि हमें ये प्रोवाइड करिए, ये नॉन अवेलेबल है, तो प्रोवाइड कौन करेगा, इन्वेंट्री प्रोवाइड करेगा। इन्वेंट्री सबसे ज़्यादा मैक्सिमम सप्लाई मटेरियल की करता है, साथ ही साथ ये फंक्शनिंग वार्ड को देखता है। फॉर एग्जांपल अब जैसे कि सर्जरी वार्ड है, सर्जरी वार्ड में अब पेशेंट को सर्जरी है तो उसका मतलब वो इतना नहीं करेगा, उसका रिस्ट्रिक्टेड रहेगा रेंज ऑफ मोशन। अब वो लोग कहते हैं कि हम लोगों को व्हील चेयर स्ट्रेचर प्रोवाइड करिए इमरजेंसी में, तो वो फैसिलिटिंग अवार्ड में नहीं है, तो उनको प्रोवाइड करने का हक नहीं है। मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू से दे रही हूँ, आप एज अ सीरियस मत लीजिएगा। नेक्स्ट क्या, अवॉइड स्टोरेज। अब जैसे क्या है, कुछ वार्ड्स में क्या होता है, अब स्टोर करके रख लेते हैं, अगले महीने नहीं मिलेगा, अगले हफ्ते नहीं मिलेगा, एज अ थिंकिंग होती है, परसेप्शन। तो इससे क्या होता है, अवॉइड करते हैं ये स्टोरेज को। ये डिपेंड करता है, अगर ज़रूरत है तो आप लिस्ट बनाइए, उस लिस्ट को हम चेक करेंगे, अगर ज़रूरत होगी तो फिर हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये एक्चुअल डिमांड पे वर्क करता है और इसकी वजह से फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट कम होती है। फॉर एग्जाम्पल अब इन्होंने इंडेंट में कुछ वार्ड्स में स्टोर करके रख लिया, एट लास्ट इंडेंट में वो स्टोर वाली चीज़ें ख़राब हो गई, तो इसका मतलब क्या है, फाइनेंशियल इन्वेस्ट करना पड़ेगा, फिर से उसी मटेरियल को आपको परचेज करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं आप फाइनेंशियली रिड्यूस कर रहे हो इसका यूज़ करने के बाद। फिर स्टेटस ऑफ आर्टिकल, आप हर एक आर्टिकल्स को हर एक वीकली मंथली डेली चेक करके लेते हो। अब आप गलत आर्टिकल तो अपने वार्ड में नहीं रखेंगे, आप चेक करेंगे। नेक्स्ट क्या, रिटर्न आर्टिकल्स होते हैं प्रॉपर प्लेस, जैसे कि हर एक चीज़ का रिकॉर्ड मेंटेन होता है, तो सेम एज जब आप रिटर्निंग करोगे ना तब उसका भी क्या होगा, एक रिकॉर्ड मेंटेन होगा। इससे पता है कोई भी मतलब कोई भी चीज़ मिस नहीं हो रही, सारे आर्टिकल सारे टूल्स इंस्ट्रूमेंट आपके परफेक्टली आ रहे हैं क्योंकि आप रिकॉर्डेड का मांग रहे हो, उनसे अवेलेबल कर रहे हो।
जब आपको उनकी ज़रूरत नहीं है तो आप रिकॉर्डेड ही उनको वापस करो, तो कोई भी एक आर्टिकल आप मिस नहीं करोगे। नेक्स्ट क्या है, इससे अवॉइड हो रहा है वर्कर्स और मशीनरी का वर्क बहुत ही ज़्यादा इजी हो रहा है, सबके लिए बेनिफिशियल है, इसीलिए इंडेंट और इन्वेंट्री का हम लोग यूज़ करते हैं। आज का टॉपिक कंप्लीट हो गया है, आपकी यूनिट वन शॉर्ट कंप्लीट हो गई है, equipment and linen. अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए, मैं जल्द से जल्द कोशिश करूँगी आपके डाउट को क्लियर करने के लिए। Thank you.